शो बिजनस काफी जादा competitive industry है अगर आप शो बिजनस में कदम रखते हैं तो competition अपने आप शुरू हो जाता है एक unset सा ऐसे में शैनास को और गिल इस competition को लेकर क्या राय रखती हैं बता रहे हैं हम सभी को बिजनस को और गिल को एक अलगी level of success मिल गए है ever since शेव फीचर इन बिग बॉस सीजन 13 जहां पर उनकी cuteness उनकी चरपिनेस उनकी बब्लीनेस को बहुत जादा पसंद किया था और उसके बाद उनका जो weight transformation हुआ है उसके बाद से वो सिर्फ cute और बब्ली नहीं बलकि sexy and hot भी बन चुकी है ऐसे में शेयनास को और गिल से जब पूछा गया कि आपको जिस तरीकी की success मिली है after big boss season 13 उसको लेकर आप लोग आप क्या राय रखती है और क्या आपको लगता है competition maintain करने के लिए आप कुछ कर रही है या फिर आप जो comparisons झेलने पड़ते होंगे उसको लेकर आपको क्या कहना है तो शेयनास का कहना बहुत simple है कि मेरा काम मेहनत करना है और मैं लगातार मेहनत करते जारी हूँ करने में फोकस करती हूं करने में और अगर सोशल मीडिया पर जो है एक करौड भी लिए जिमक करता है जिसको लेकर बहुत साले बहुत सारे सउखनास होते हैं fan होते हैं सभी रोगो पर कभी ना-कभी ध्यान चला ही जाता है लेकिन मैं majorly यह try करती हूँ कि ऐसे लोगों पर focus ही ना करूँ, इनकी बातों पर ध्यान ही नहीं दू and this is the best way to move ahead leaving behind your haters ऐसे में शेहनास का और गिल का funda तो बहुत sorted नज़रा रहा है और काफी ज़्यादा mature भी हो गई है of what we have seen शेहनास in season 13 of big boss ऐसे में क्या कहना चाहेंगे शेहनास के भैतरी journey के बारे में आप लोग जरूर लिखकर बताएगा comment section में पाकि मैस से जड़े रही हो और भी खबरे हैं लगातार इसी तरीके से आप तक पहुचाते रहेंगे